अगर कोई इंसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता, चाहे तो वह अकेले अपने दम पर पहाड़ भी तोड़ सकता है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। बिहार की मिट्टी में एक ऐसे ही शख्स ने जन्म लिया था जिसने अपने दम पर 25 फीट ऊंचे और 360 फीट लंबे पहाड़ को तोड़कर वहां रास्ता बना दिया। नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। आज हम बात कर रहे हैं Mountain Man Dashrath Manjhi के बारे में। Dashrath Manjhi के बारे में जो कहा जाए वह कम है। वे करिश्माई शख्स थे। जिस तरह मुगल बादशाह शाहजहां ने अपने प्यार के खातिर संगमरमर का ताजमहल बना डाला था, उसी तरह उस इंसान ने अपनी पत्नी की खातिर पहाड़ का सीना चीर डाला और अपना पूरा जीवन सड़क बनाने के लिए झोंक दिया। उस शख्स ने न दिन देखा न रात देखा, उसका सिर्फ एक ही लक्ष्य था, पहाड़ को काट कर राह बनाना, जिससे उसका जीवन आसान हो सके, जिससे वो प्यार करते थे। Dashrath Manjhi का जन्म 14 जनवरी को बिहार के गया जिले के करीब Gehlaur गांव में हुआ था। जिस समय उनका जन्म हुआ था उस समय देश British साम्राज्य के हाथों गुलाम था। देश के साथ ही गांव की भी हालत बहुत खराब थी। जब देश आज़ाद हुआ तो धनाढ्य लोगों ने अपना आधिपत्य जमाना शुरू कर दिया। गांव के जमींदार गरीब और अनपढ़ लोगों का शोषण करने लगे। मांझी का परिवार भी अति निर्धन था। देश भले ही आज़ाद हो गया था, लेकिन आज भी गांव में बिजली और पानी नहीं था, ना ही पक्की सड़क थी। गांव के लोगों को इलाज करने के लिए पहाड़ पार कर जाना पड़ता था। मांझी का बाल विवाह हो गया था। वे पैसे कमाने के लिए गांव छोड़कर धनबाद में एक कोयला खदान में काम करने लगे थे। Dashrath Manjhi जब धनबाद से लौटकर अपने गांव आए तो उन्होंने देखा कि गांव में कोई बदलाव नहीं हुआ है। उनकी मां का देहांत हो चुका था। कुछ दिनों के बाद मांझी को एक लड़की पसंद आने लगी। बाद में पता चला कि बचपन में इसी लड़के से उनकी शादी हुई थी। बाद में फगुनिया और Dashrath Manjhi ने शादी कर ली। इसके बाद मांझी को पहाड़ के उस पार काम मिल गया। वे काम करने के लिए रोज जाते थे और फगुनिया रोज खाना लेकर जाती थी। एक दिन फगुनिया का पैर फिसल गया और वो गिर जाती है। दशरथ फगुनिया को शहर के अस्पताल में ले जाते हैं, जहां वे अपने गर्भ में पल रही बेटी को जन्म देती है, लेकिन अगले ही पल वह खुद मर जाती है। इस घटना के बाद मांझी पूरी तरह टूट जाते हैं और मन ही मन निश्चय करते हैं कि जिस पहाड़ की वजह से उनकी फगुनिया मरी है, वो उस पहाड़ का घमंड तोड़कर पूरा पर्वत ही तोड़ देंगे। Dashrath Manjhi हर रोज सुबह हथौड़ा और छेनी लेकर घर से निकल जाते थे। उनको पहाड़ तोड़ता देख सब लोग उन्हें ताने मारते थे। कोई कहता था कि मांझी पागल हो गया है, तो कोई कहता कि इसको सनक है। लेकिन मांझी ने कभी हार नहीं मानी। वे लगातार पहाड़ तोड़ते रहे और काम करते रहे। कई बार उन्हें चोट भी लगी। उनके पिता ने बहुत समझाया, लेकिन वे उनकी एक न सुने। एक बार इलाके में अकाल पड़ा तो पूरा गांव जान बचाने के लिए दूसरी जगह चला गया, लेकिन मांझी पहाड़ को तोड़ते रहे। लोग जब फिर गांव लौट कर आए तो देखा कि मांझी अभी भी पहाड़ तोड़ रहे हैं। लोग यह देखकर हैरान रह गए। सन 1975 में देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी देश में आपातकाल की घोषणा कर दी थी। आपातकाल के दौरान इंदिरा गांधी बिहार के दौरे पर थी और उनकी वहां एक सभा हुई जिसमें Dashrath manjhi भी शामिल हुए थे। इंदिरा गांधी के भाषण के दौरान मंच टूट जाता है, पर दशरथ समेत कुछ लोग मंच को संभाल लेते हैं, जिसके बाद इंदिरा गांधी अपना भाषण पूरा करती है। आखिर में दशरथ ने इंदिरा गांधी के साथ फोटो खिंचवाई। इस बात की खबर जब गांव में जमींदार को लगी तो उसने दशरथ को अपनी मीठी बातों में झांसे में फंसा लिया, मांझी को धोखा दे दिया। पता चलने पर मांझी जमींदार की शिकायत इंदिरा गांधी से करने के लिए दिल्ली निकल पड़े। रेल का किराया नहीं होने के कारण वे पैदल ही दिल्ली चले गए। इस समय इंदिरा गांधी बीमार थी। जब मांझी इंदिरा आवास पहुंचे तो मांझी को गार्ड ने मिलने नहीं दिया। इंदिरा के साथ मांझी की तस्वीर भी फाड़ दिया और वहां से भगा दिया। इसके बाद मांझी एक बार फिर से पहाड़ तोड़ने में लग गए, लेकिन कुछ लोगों ने उन्हें गलत तरीके से फंसाकर जेल भेजवा दिया। लेकिन एक पत्रकार ने मांझी का साथ दिया और गांव के लोगों के साथ मिलकर थाने के सामने प्रदर्शन करने लगे, जिसके बाद उन्हें छोड़ दिया गया। आखिरकार उन्नीस सौ बिरासी में मांझी ने उस 360 फीट लंबे, 30 फीट चौड़े और 25 फीट ऊंचे पहाड़ को पूरी तरह से तोड़ दिया, जिसकी वजह से 55 किलोमीटर का रास्ता केवल 15 किलोमीटर का ही रह गया। उनके इस कार्य के लिए उन्हें सन 2006 में पद्मश्री से नवाजा गया। Dashrath manjhi का 17 अगस्त 2007 को गोल्गी ब्लाडर में कैंसर के कारण निधन हो गया। अपने अंतिम समय में Dashrath manjhi ने अपने जीवन पर फिल्म बनने की अनुमति दी थी। उनके जीवन पर बनी फिल्म में नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने Dashrath manjhi का किरदार निभाया था। राधिका आप्टे ने उनकी पत्नी यानी कि फगुनिया का किरदार निभाया था। बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही ऐतिहासिक व्यक्तियों के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।